नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं अच्छे होंगे। मेरा नाम है सनोज कुमार, Umang Study में आप सभी का स्वागत है। जी हाँ फ्रेंड्स, इस वीडियो में बात करने वाले हैं RRB NTPC and group D के बारे में। तो क्या है जानकारी, सारी जानकारी आपको डिटेल में मालूम चल जाएगी। उससे पहले यदि अगर अभी तक आपने Umang Study यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा रेलवे भर्ती की हर पल की अपडेट के लिए। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी स्टूडेंट्स के लिए एक इन्फॉर्मेशन है फ्रेंड, टेस्टबुक की तरफ से लाया गया है फ्लैश 24 आवर सेल, जिसमें आप सभी स्टूडेंट्स को 580 से भी ज़्यादा एग्जाम्स का 45,000 से भी ज़्यादा mock test मिलता है। इसका जो Yearly Testbook Pass का प्राइस है वो एक्चुअल प्राइस है 499, लेकिन आपको ये पे करने की कोई आवश्यकता नहीं है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में साथ ही कमेंट सेक्शन में आपको एक लिंक पिन किया हुआ मिलेगा, उस लिंक पर क्लिक करके हमारा Coupon Code है UMANG10, इसको जैसे ही अप्लाई करेंगे आपको पूरा 100 रुपये का ऑफ मिलेगा और आप इस चार सौ निन्यानवे रुपये वाले टेस्टबुक पास को मात्र चार सौ रुपये में परचेज़ कर पाएंगे। तो जो भी स्टूडेंट इस टेस्टबुक पास को परचेज़ करना चाहते हैं आसानी से परचेज़ कर सकते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के लिए फ्रेंड्स हम लोग आ चुके हैं आरआरबी भोपाल के ऑफिशियल वेबसाइट पे। यहाँ पे जो 26 जुलाई वाली लिंक है सी एन नंबर 1 2019 एनटीपीसी के regarding link for downloading e call letter for computer based aptitude test CBAT वालों के लिए, यानी जो कोई साइको टेस्ट के स्टूडेंट्स के जो एडमिट कार्ड का मतलब लिंक प्रोवाइड करवाया गया था, उसी लिंक पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरीके का एक पोर्टल ओपन होगा। यहाँ पे जैसे कि आप लोग अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड के तौर पे आप लोग अपना डेट ऑफ बर्थ डाल के लॉगिन करेंगे। उसके बाद आप लोग अपना सिटी इंटीमेशन देख पाएंगे जो भी टाइपिंग वाले स्टूडेंट्स हैं। अभी हम लोग कुछ स्टूडेंट्स का आप लोग को दिखाना भी चाहेंगे कि उनका जो सेंटर है वो कहाँ दिया गया है। ये हमारे पास कुछ स्टूडेंट्स का कटआउट है फ्रेंड, जिसमें स्टूडेंट्स के सिटी की बात करते हैं तो एक स्टूडेंट है यहाँ पे जैसे कि इनका मुजफ्फरनगर दिया गया है, स्टेट यूपी, एग्जाम डेट आपको पता है 12 अगस्त 2022। इनका जो एग्जामिनेशन है वो थर्ड शिफ्ट में है और टाइपिंग लैंग्वेज इनका इंग्लिश है। उसी तरह से हम लोग कुछ और भी स्टूडेंट्स का देखते हैं। ये आपके सामने एक और स्टूडेंट का है, इनका जो शहर है वो देहरादून है, राज्य उत्तराखंड है, ये डेट वही है 12 अगस्त 2022। इनका शिफ्ट 4 है और टाइपिंग लैंग्वेज इनका इंग्लिश है। और यहाँ पे देख सकते हैं सारे के सारे आप लोगों का टाइमिंग दिया हुआ है कि कौन से शिफ्ट का क्या टाइमिंग होगा। फर्स्ट शिफ्ट का आप लोगों का रिपोर्टिंग टाइम 8:30 होगा, गेट बंद होने का समय 9:30 होगा और जैसे कि परीक्षा स्टार्ट होगा आप लोग का 10 बजे से। शिफ्ट 2 आप लोग का 11 बजे स्टार्ट होगा, 12 बजे आपका गेट बंद होगा और 12:30 बजे आप लोग का जैसे कि एग्जामिनेशन स्टार्ट हो जाएगा। ये एक और स्टूडेंट का आ, सेंटर देखिए, उदयपुर है इनका शहर और स्टेट राजस्थान, इनका सेकेंड शिफ्ट में है, typing language English, exam date 12 अगस्त 2022। ये एक और स्टूडेंट का है, इनका सेंटर आरा है बिहार राज्य में, 12 अगस्त 2022। इनका शिफ्ट 3 का है, लैंग्वेज टाइपिंग का जो लैंग्वेज है उनका इंग्लिश है। शिफ्ट 3 का टाइमिंग है आप लोगों का रिपोर्टिंग टाइम है 1:30 बजे, गेट क्लोजिंग टाइम है 2:30 बजे, एग्जाम स्टार्ट टाइम है 3 बजे। और शिफ्ट 4 का रिपोर्टिंग टाइम है 4 बजे, गेट क्लोजिंग टाइम है 5 बजे और आप लोगों का गेट बंद होने का समय है 5:30 बजे। ये एक और स्टूडेंट है, इनका सेंटर आप लोगों का अलीगढ़। ये एक स्टूडेंट है, इनका सेंटर है पटना। ये एक और स्टूडेंट है, इनका है सीकर।
ये एक और स्टूडेंट है, इनका है रांची। तो आप टाइपिंग के लिए क्वालिफाइड हैं या नहीं हैं? हैं तो आपने अपना सिटी इंटीमेशन चेक किया है या नहीं किया है? और ये आपने चेक किया है तो आपका सेंटर कहाँ दिया गया है, कमेंट करके ज़रूर से ज़रूर बताएंगे। दोस्तों हम लोग अगला जो डिस्कशन करने वाले हैं वो ग्रुप डी के ऊपर करने वाले हैं कि क्या बहुत सारे स्टूडेंट्स के सवाल आ रहा था कि सर जो आरआरबी गुवाहाटी का कल मतलब दोबारा से सीबीटी टू का रिवाइज्ड एग्जाम शेड्यूल जारी हुआ है, जिसमें कि स्टूडेंट्स को राहत देते हुए जो एग्जामिनेशन 10 और 11 को थी तो 10 वाले एग्जाम को भी 11 को कर दिया गया है। कहीं ना कहीं ये स्टूडेंट्स के राहत के लिए ही किया गया है। तो क्या इस प्रकार का कोई बदलाव ग्रुप डी के एग्जाम शेड्यूल में भी किया जा सकता है? क्योंकि जिस प्रकार से आप लोगों का आरआरबी गुवाहाटी के केस में देखने को मिल रहा था, जो एग्जामिनेशन आप लोगों का 10, 11, 12 को था, तो रेलवे के रूल्स के अकॉर्डिंग 10 दिन पहले यानी कि 31 जुलाई को गुवाहाटी के स्टूडेंट्स का सिटी इंटीमेशन जारी हो जाना था, परंतु जब सिटी इंटीमेशन 31 को जारी नहीं हुई, 1 को जारी नहीं हुई, 2 को जारी नहीं हुई, तो भी स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा परेशान होने लगे। फाइनली 3 तारीख को नोटिस देखने को मिला कि जो आप लोग का एग्जामिनेशन शेड्यूल है उसमें थोड़ा सा बदलाव किया गया है और आप सभी स्टूडेंट्स को ये भी जानकारी दिया गया कि 4 तारीख को जो है कि आप लोगों का सिटी इंटीमेशन जारी किया जाएगा। तो वैसे स्टूडेंट्स के सवालों का बस मैं एक ही जवाब देना चाहूँगा फ्रेंड कि जी हाँ फ्रेंड, एग्जामिनेशन शेड्यूल में बदलाव संभव है, लेकिन आप देखे होंगे कि यहाँ पे जो भी बदलाव किया गया है, मतलब कि जो आप लोगों का एग्जामिनेशन 10 से स्टार्ट होकर के 12 को ख़त्म हो रहा था, तो यहाँ पे स्टूडेंट्स को राहत ही दी गई है, स्टूडेंट्स को किसी प्रकार की कोई परेशानी में बिल्कुल भी नहीं डाला गया है। तो जो भी आपका शेड्यूल में बदलाव किया जाएगा वो इस तरीके से किया जाएगा ताकि आप सभी जो स्टूडेंट्स हैं उनको कम से कम परेशानियों का सामना करना पड़े। यानी कि जो आप लोग का एग्जामिनेशन स्टार्ट डेट है 17 अगस्त, वो परीक्षा 17 अगस्त से ही स्टार्ट होगी। एग्जामिनेशन शेड्यूल में बदलाव का ये कतई मतलब नहीं है कि जो आप लोग का एग्जामिनेशन स्टार्ट डेट है 17 अगस्त उसी को बदल दिया जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। तो जो भी स्टूडेंट्स ग्रुप डी एग्जाम की तैयारियां कर रहे हैं, सभी स्टूडेंट्स अपनी अपनी तैयारियों में लगे रहें, क्योंकि हम लोगों ने हमारे पास जो भी जानकारियां अवेलेबल थी उसके माध्यम से भी आपको बताया था कि जो आप लोग का एग्जामिनेशन है वो 17 अगस्त से ही स्टार्ट होगा। साथ ही और भी आपको बताया था आ, मतलब कि अगस्त, सितंबर और अक्टूबर को, कि अगस्त में अप्रॉक्सीमेटली जो हमारे पास डेटा आ रहा है उसके हिसाब से 9 दिन एग्जामिनेशन होगा और सितंबर में आप लोगों का 19 दिन एग्जामिनेशन होगा और अक्टूबर में जैसे कि आप लोगों का मात्र 2 दिन एग्जामिनेशन बताया जा रहा है। तो कल जो हम लोगों ने इसी इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो डाली थी वहाँ पे स्टूडेंट लोगों ने बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव कमेंट किया था। अब स्टूडेंट लोगों ने नेगेटिव कमेंट क्यों किया था ये तो हमें नहीं पता। हमारा मतलब कि जिम्मेदारी है आप हमारे तक जो भी इन्फॉर्मेशन आती है उस इन्फॉर्मेशन को आप तक पहुँचाना। तो क्या हमें इस प्रकार के इन्फॉर्मेशन को स्टूडेंट्स तक पहुंचाना चाहिए या नहीं पहुंचाना चाहिए, आप लोग कमेंट करके ज़रूर से ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो के बारे में आपका क्या राय होगा वो भी आप लोग कमेंट करके बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो लाइक और शेयर कीजिएगा। मिलते हैं कोई नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।